हेलो एवरीवन, आज का ये जो वीडियो इसमें हम लोग डायरेक्ट टैक्स से रिलेटेड एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। डायरेक्ट टैक्स या Income Tax का पेपर जो होता है उससे रिलेटेड। टॉपिक का नाम है salary head. Salary head या तो कभी-कभी हम लोग Income from salary head भी बोलते हैं, ठीक है, एक ही बात हुआ, टॉपिक एक ही है, ठीक है। ये जो टॉपिक है ये हम लोग जनरली बीकॉम में देखते हैं, पढ़ने के लिए हम लोग को मिलता है, एमकॉम में पढ़ने के लिए मिलता है। इसके अलावे ये टॉपिक हमारा नेट के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है। सीए और सीएमए का जो इंटर का पेपर होता है वहाँ पर ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। फाइनल वाले एग्जाम में जनरली यहाँ से क्वेश्चन थोड़ा कम होता है, ठीक है। तो ये सब एग्जाम के लिए ये टॉपिक जो हमारा है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। Income from salary head का जो टॉपिक होता है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। आज का जो वीडियो इसमें हम लोग मेनली यही सब चीज़ समझने वाले हैं, salary head क्या है, ठीक है, इसका कहानी कहाँ से स्टार्ट हो गया, क्यों हम लोग salary head के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, इसमें किस तरह कौन कौन सा इनकम आता है, कैसे उसका कंप्यूटेशन होता है, ये सब कुछ बेसिकली आज के टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले अगर हम लोग salary head का थोड़ा कहानी समझना चाहें, मतलब ये हम लोग पढ़ते कहाँ कहाँ हैं, कहाँ से ये स्टार्ट हो जाता है, अचानक कहाँ से दिखने लगा। डायरेक्ट टैक्स वाले बुक में हम लोग देखते हैं salary head, salary head हम लोग को हमेशा मिलता है, ठीक है। तो बेसिकली इसका कहानी स्टार्ट जो है, इसके बारे में जो हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, ये हमारा अगर ये सेक्शन का अगर बात करें तो Income Tax act का जो सेक्शन 15 टू 17 है, मतलब सेक्शन 15, 16, 17, सेक्शन 15, 16, 17, वहाँ पे हम लोग को salary head से रिलेटेड प्रोविजन डायरेक्टली देखने को मिलता है, ठीक है। इसका कहानी बेसिकली Income Tax act में कुछ इस तरह से स्टार्ट होता है। Income Tax act के पेपर में Income Tax का जो पेपर होता है ना, बेसिकली यहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं, हम लोग Income Tax कैसे कैलकुलेट करेंगे, हम लोग Income Tax किसी पर्सन का कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये सब कुछ बेसिकली हम लोग Income Tax वाले पेपर में पढ़ते हैं। तो जब हम लोग Income Tax का पेपर पढ़ना स्टार्ट करते हैं या डायरेक्ट टैक्स का पेपर पढ़ना स्टार्ट करते हैं, तो वहाँ पे हम लोग को एक सेक्शन मिलता है, सेक्शन 14। सेक्शन 14। इससे पहले एक चीज़ हम लोग ये समझें, ये जो पेपर होता है ना, Income Tax का पेपर या डायरेक्ट टैक्स का पेपर, मेनली जो यहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं ना, उसको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक हम लोग ये पढ़ते हैं इस पेपर में कि हम लोग अपना इनकम कैसे निकालेंगे। इनकम कहने का मतलब यहाँ पर ये है, Income Tax act के प्रोविजन के बेसिस पे, Income Tax के प्रोस्पेक्टिव के बेसिस पे हम अपना इनकम कैसे निकालते हैं और उस पे हमारा जो टैक्स का अमाउंट होता है ना, वो कैसे निकलता है। मतलब फाइनल ऑब्जेक्ट तो ऑब्वियसली हमारा Income Tax कैलकुलेट करना होता है, बट Income Tax को कैलकुलेट करने के लिए ना सबसे पहले हम लोग को इनकम का पता होना चाहिए। इनकम जो हम लोग यहाँ पर समझते हैं, ये हमारा अकाउंट्स का इनकम से अलग होता है। अकाउंट्स का इनकम अलग होता है, उसका कैलकुलेशन अलग होता है। Income Tax act में जिस इनकम पे हम लोग टैक्स देते हैं, ये इनकम अलग होता है। इनकम तो एक ही होता है एक्चुअल में, बट दोनों जगह कैलकुलेशन अलग तरह से होता है। वहाँ पे उसका अलग मेथड है कैलकुलेशन का, यहाँ पे इसका अलग मेथड है कैलकुलेशन का। तो जब हम लोग यहाँ पे इनकम निकालने का बात करते हैं ना, Income Tax act में, Income Tax के पेपर में, तो यहाँ पे हम लोग कुछ स्टेप देखते हैं इनकम हमारा कैसे कैलकुलेट होता है। तो वहाँ पे सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हम लोग को जिस पर्सन का इनकम निकालना है उसका रेसिडेंशियल स्टेटस निकालना होता है। फिर जो पर्सन है ना उसका जो भी इनकम है उसको पाँच हेड में क्लासीफाई कर देना होता है। ये प्रोविजन बेसिकली सेक्शन 14 में है। तो सबसे पहले हम लोग सेक्शन 14 को एक बार देखते हैं, उसमें क्या बोला गया। ये अभी हम लोग को स्क्रीन पे सेक्शन 14 जो है Income Tax एक्ट का उसका प्रोविजन दिख रहा है। यहाँ पे प्रोविजन क्या है, सेक्शन 14 बेसिकली क्या बोलता है, क्या इसमें मेनली प्रोविजन है। According to section 14, section 14 of the act, the act means income tax act, according to section 14 of income tax act, all income of a person shall be classified or shall be grouped or shall be divided under the following five heads। ठीक है, ये यहाँ पे ये जो सेक्शन है ये बेसिकली क्या प्रोविजन है इसमें कि हर एक पर्सन का इनकम ऑफ अ पर्सन, किसी भी पर्सन का इनकम जो होता है ना उसको हम लोग पाँच हेड में क्लासीफाई कर देते हैं। हम लोग को पाँच हेड में क्लासीफाई करना होता है और कुछ इस तरह से हम लोग यहाँ पे इनकम निकालते हैं। वो कौन कौन सा पाँच हेड है? पहला तो बोलता है कुछ जो भी एक पर्सन का, जिस पर्सन का हम लोग इनकम निकाल रहे हैं Income Tax एक्ट के अंडर, उसका जो भी इनकम है ना उसको पाँच हेड में तुम डिवाइड कर दो। पहला सैलरी हेड में कुछ इनकम लेते आओ, कुछ हाउस प्रॉपर्टी में, कुछ बिजनेस प्रोफेशन में, कुछ कैपिटल गेन में और कुछ इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में। ठीक है, तो यहाँ पे जो आज हम लोग चैप्टर पढ़ने वाले हैं ना, ये मेनली ये है कि कौन कौन सा इनकम हम लोग को सैलरी हेड में लाना है। अगर हम लोग किसी पर्सन का इनकम निकालना चाह रहे हैं Income Tax एक्ट के अंडर, तो उसका कौन कौन सा इनकम हम सैलरी हेड के अंडर लेते हैं, ये हम लोग को बेसिकली समझना है। कैसे वो कैलकुलेट होगा उसका सैलरी हेड के अंडर इनकम कैसे कैलकुलेट होगा किसी पर्सन का, कौन कौन सा इनकम आएगा, कैसे कैलकुलेट होगा, सैलरी हेड के अंडर क्या उसका इनकम कैसे निकलेगा, यही सब कुछ मेनली हम लोग को सैलरी हेड के अंडर पढ़ना होता है। ठीक है, तो सैलरी हेड जो है ये सेक्शन 14 के अंडर जो पाँच हेड डिस्क्राइब किया गया है, ठीक है, उसी में से ये पहला हेड है जो वहाँ पे सेक्शन 14 में बोला गया है कि किसी भी पर्सन का इनकम जब हम लोग को यहाँ पे कैलकुलेट करना होता है तो सबसे पहले उसको पाँच ग्रुप में क्लासीफाई कर देना होता है, पाँच हेड में क्ला, क्लासीफाई कर देना होता है। तो जो सबसे पहला हेड होता है ना वो सैलरी हेड, सैलरी हेड होता है। तो यहाँ पे आज जो हम लोग ये जो सैलरी हेड पढ़ते हैं इसमें मेनली हम लोग जो पढ़ते हैं, ठीक है, हमारा फाइनल टारगेट जो होता है, ऑब्जेक्ट होता है, ये यही समझना होता है कि किस किस इनकम को सैलरी हेड में लाएँ और उसको कैसे कैलकुलेट करें, कैसे हम सैलरी हेड के इनकम को निकालें। तो ऑब्वियसली यही सब कुछ हमारा टारगेट होगा। जब हम लोग फाइनली सैलरी हेड को पढ़ेंगे तो हम लोग को यही समझ में आएगा कि हमारा फोकस यहाँ पे यही था, यही सब कुछ हम लोग को यहाँ पे सीखना था। अब हम लोग उस बुक को रिफर करते हैं जो बुक हम लोग रिफर कर रहे थे। जो बुक अभी हम लोग यहाँ पे रिफर कर रहे थे ये सी ए इंटर का बुक था। अभी जो स्क्रीन में दिख रहा है ये सी एम ए इंटर का है। जो बुक इससे पहले दिख रहा था या आगे हम लोग अभी देखेंगे वो सी ए इंटर का बुक है।
बुक को रिफर करने से पहले पहले हम लोग कुछ चीज़ ऐसे ही समझने का कोशिश करते हैं। जनरली सैलरी मतलब हम लोग क्या समझते हैं ना कि जब हम लोग कहीं पे जॉब कर रहे हैं, कोई पर्सन कहीं पे जॉब कर रहा है, तो उसको मंथली कुछ अमाउंट उसके एम्प्लॉयर से मिलता है। जो मंथली पेमेंट उसको एम्प्लॉयर से मिल रहा है ना, उसको हम लोग बेसिकली सैलरी बोलते हैं। यहाँ पर जो salary head अलग चीज़ होता है, सैलरी अलग होता है। सैलरी जो हम लोग बोलते हैं, हम लोग जनरल सेंस में बात करते हैं कि हमारा सैलरी का मीनिंग ये है। यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे हैं salary head. Salary head कहने का मतलब ये हुआ कौन कौन सा इनकम हमारा salary head के अंडर आएगा, सैलरी वाले ग्रुप के अंदर आएगा, ये सब चीज़ हम लोग को समझना है। जब इस हेड को हम लोग पढ़ेंगे तो हम लोग ये समझ पाएंगे कि यहाँ पे जो हम लोग सैलरी का मीनिंग समझते हैं, जो इनकम हम लोग salary head में लाते हैं, ये हमारा जनरल सेंस के सैलरी से ब्राउडर है। मतलब यहाँ पर जो हम लोग salary head के अं-, अंदर इनकम लाते हैं, इसमें बहुत सारा कुछ आता है, लेकिन जो हम लोग सैलरी जनरली समझते हैं वो बस उसका मतलब यही होता है कि हम लोग को जो एक एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर से मंथली पेमेंट मिल रहा है, एक एम्प्लॉयर को एम्प्लॉय से, एक एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर से जो मंथली पेमेंट मिलता है उसको हम लोग वहाँ पे सैलरी समझते हैं जनरल सेंस में। बट यहाँ पे जो हम लोग सैलरी पढ़ते हैं इसका मीनिंग ब्राउडर है, यहाँ पे सैलरी में बहुत कुछ कवर होता है, ठीक है। यहाँ पर जब हम लोग ये टॉपिक पढ़ेंगे तो हम लोग को ये पता चलेगा कि यहाँ पर सैलरी का जो मीनिंग होता है ना, जो यहाँ पे हम लोग salary head के अंडर इनकम लाते हैं वो बेसिकली होता क्या है, जो कुछ भी एम्प्लॉयर को एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर से मिला, सॉरी एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर से मिला, एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर से जो कुछ मिलता है ना, जो कुछ इनकम मिला, सब कुछ हमारा यहाँ salary head में आ जाता है, सब कुछ हमारा Income Tax act के अंडर salary head में आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो कुछ मिला कहने का मतलब ये है कि हम लोग ये देखते हैं क्या मिलता है, सबसे पहले इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। एक एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर से क्या मिलता है, एक एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर से क्या मिलता है, ये सब कुछ हम लोग समझने का कोशिश करते हैं। जो कुछ भी मिलेगा ना वो हमारा सब कुछ salary head में आ जाएगा। जो कुछ हम लोग को मिलेगा एक एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर से, एम्प्लॉय कहने का मतलब जो काम कर रहा है, एम्प्लॉयर कहने का मतलब जिसके पास काम कर रहा है, ठीक है, जो कंपनी। एक एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर से जो बेनिफिट मिलता है ना, इसको हम लोग फेज वाइज तीन फेज में डिवाइड कर सकते हैं। कब कब मिलता है। एक जब वो, वो ऑन जॉब होता है, मतलब जब वो जॉब में है तब उसको कुछ बेनिफिट मिलता है। ऑन जॉब क्या मिलता है, उसको बेसिक सैलरी मिलता है। बेसिक सैलरी जो होता है हमारे सैलरी का एक कंपोनेंट्स होता है, ठीक है। डीए उसको मिलता है, ठीक है। जो मंथली पेमेंट हम लोग को मिलता है ना ऑन जॉब, उसमें हमारा कुछ बेसिक सैलरी होता है, कुछ डीए होता है, ठीक है, कुछ अलाउंसेस मिलता है, ठीक है, बोनस मिलता है। अलाउंसेस कहने का मतलब होता है कुछ पार्टिकुलर एक्सपेंस को मीट करने के लिए हमारा एम्प्लॉयर पेमेंट कर दे रहा है। जैसे अगर हम डेली अपना घर से ऑफिस आना जाना कर रहे हैं तो ट्रांसपोर्ट एक्सपेंस खर्च होता होगा ना, तो एम्प्लॉयर क्या बोल रहा है कि हम तुमको दस हज़ार रुपये दे दे रहे हैं, इससे तुम अपना आना जाना करना, मंथली हमको दस हज़ार रुपये दे रहा है। तो इस टाइप यहाँ पे हो क्या रहा है, एम्प्लॉयर हमको एक कुछ पार्टिकुलर एक्सपेंस को मीट करने के लिए पेमेंट दे रहा है, ठीक है। दस हज़ार रुपये वो किस लिए दे रहा है, हम लोग को ट्रांसपोर्ट एक्सपेंस को मीट करने के लिए।
तो इस टाइप का जो एक्सपेंस होता है ना, जो पेमेंट मिलता है ना एम्प्लॉयर से एम्प्लॉय को, वो एम्प्लॉय के लिए इनकम होता है। एम्प्लॉयर कहने का मतलब जहाँ पर हम लोग जॉब कर रहे हैं, जैसे राम जो है ना, ये टाटा के पास जॉब कर रहा है, टाटा कंपनी में जॉब कर रहा है, तो टाटा कंपनी जो है ना, ये हमारा एम्प्लॉयर होता है, एम्प्लॉयर, ठीक है। जो पर्सन काम कर रहा है ना, ये एम्प्लॉय होता है, ठीक है। तो एम्प्लॉय को जो कुछ एम्प्लॉयर से बेनिफिट मिलता है ना, वो सारा कुछ हमारा salary head में कवर हो जाता है, ठीक है। जो मंथली सैलरी मिला ये सब चीज़, ठीक है, अलाउंसेस मिला ये चीज़, इसके अलावा उसको परक्विजिट भी मिलता है। परक्विजिट का मतलब क्या होता है, जनरली एम्प्लॉयर क्या करता है ना, एम्प्लॉय को मॉनेटरी बेनिफिट देने के साथ साथ नॉन मॉनेटरी बेनिफिट भी देता है। नॉन मॉनेटरी बेनिफिट कहने का मतलब है जो कैश के फॉर्म में ना हो, जैसे वो एक गाड़ी ही दे दिया कि तुम इस गाड़ी से आना जाना करना, कैश तो हमको दिया नहीं एम्प्लॉयर, टाटा जो था वो राम को तो कैश दिया नहीं, वो क्या किया, एक गाड़ी दे दिया, फैसिलिटी दे दिया, तुम इससे आना जाना करना, एक घर दे दिया, तुम इस घर में रहना। तो ये सब कुछ जो बेनिफिट मिल रहा है ना, ये मॉनेटरी बेनिफिट नहीं, ये सब नॉन मॉनेटरी बेनिफिट है। Income Tax एक्ट में यहाँ पर ये प्रोविजन है कि तुमको एम्प्लॉयर से जो कुछ बेनिफिट मिल रहा है ना, वो तुम्हारे लिए इनकम है, राम के लिए इनकम है। टाटा कंपनी राम को एक घर दे दिया, घर में तुम रहो, आराम से रहो यहीं पे, उसके बाद डेली सुबह आ जाना ऑफिस काम करने के लिए। तो Income Tax एक्ट जो है डिपार्टमेंट है, वो ये बोलता है राम को कि जो तुमको ये फ्री का घर मिला ना, ये तुम्हारे लिए इनकम है और हम इसको इनकम में ऐड करेंगे और इसके ऊपर हम टैक्स लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मेनली हम लोग को यही सब चीज़ समझना है, क्या क्या हमारा इनकम में आएगा Income Tax डिपार्टमेंट के व्यू से, इनकम टैक्स लॉ के व्यू से, ठीक है, वही सब कुछ हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो ये सब कुछ हम लोग को जनरली जॉब के टाइम मिलता है। इसके अलावा जो हम लोग का पीएफ में कंट्रीब्यूशन होता है, ठीक है, ये भी हम लोग ऑन जॉब मिलता है। फिर कुछ पेमेंट ऐसा होता है ना, कुछ बेनिफिट ऐसा होता है जो हम लोग को रिटायरमेंट के टाइम मिलता है, ऑन रिटायरमेंट, ऑन रिटायरमेंट हम लोग को कुछ बेनिफिट मिलता है एम्प्लॉयर से। क्या क्या मिलता है जनरली हम लोग देखते हैं, जब रिटायर करता है ना कोई एम्प्लॉय तो उसको ग्रेचुइटी मिलता है, पेंशन मिलता है। पेंशन कहने का मतलब जो कम्यूटेड पेंशन होता है, लमसम पेमेंट पेंशन होता है, ये मिलता है, ठीक है। इसके अलावा लिव जो इनकेस करवा लेता है, लिव इनकेसमेंट जो होता है ये मिलता है, ठीक है, लिव इनकेसमेंट मिल जाता है। इस तरह से कुछ बेनिफिट होता है, कुछ जो रिटायरमेंट एक टाइम मिलता है। इसके बाद कुछ बेनिफिट जो है ना एम्प्लॉय को आफ्टर रिटायरमेंट मिलता है, आफ्टर रिटायरमेंट मिलता है। आफ्टर रिटायरमेंट भी ना एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर से बहुत सारे बेनिफिट मिलते रहता है, जिसमें से मेनली होता है मंथली पेंशन। ये यहाँ पे पेंशन है, मंथली पेंशन, ये यहाँ पे था लमसम पेंशन जो हम लोग को मिलता है। तो कुछ इस तरह से हम लोग को एम्प्लॉयर से बेनिफिट मिलता है, एक एम्प्लॉय को बेनिफिट मिलता है, ठीक है, जो सब कुछ हमारा salary head के अंडर टैक्सेबल हो जाता है, ठीक है, salary head के अंडर इनकम में कवर हो जाता है। तो यहाँ पे अब हम लोग एक बार बुक को रिफर करते हैं और वहाँ से थोड़ा कुछ समझने का कोशिश करते हैं क्या यहाँ पे salary head के बारे में बोला गया।
यहाँ पे एक फॉर्मेट दिया हुआ है। ऑब्वियसली अगर हम लोग ये देखें कि अब हम लोग अगर इनकम निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, salary head के अंडर जो कुछ हमारा आ रहा है एलिमेंट सबको ऐड करना पड़ेगा, है ना। अगर हम salary head के अंडर किसी का इनकम निकालना है तो कैसे निकालेंगे, बेसिक सैलरी salary head के अंडर आ रहा है, इसको भी ऐड कर देते हैं। आगे पढ़ के हम लोग को पता चल जाएगा क्या क्या आ रहा है, अभी हम लोग मान के चल रहे हैं। बेसिक सैलरी आता है salary head के अंडर, इसको ले लो। फीस कमीशन जो एम्प्लॉय को मिलता है वो आ, आ जाएगा, बोनस मिलता है वो आ जाएगा, अलाउंसेस जो मिलता है वो आ जाएगा। अलाउंसेस कितना आएगा, बेसिक सैलरी आएगा, ठीक है, इसको ऐसे लिखते हैं, बेसिक सैलरी आएगा, बोनस आएगा, ठीक है, फीस आएगा, अलाउंसेस कितना यहाँ पे आएगा, जो भी अलाउंसेस मिला उसमें से लेस कर देना है जो एग्जेम्प्ट होगा। एग्जेम्प्ट कहने का मतलब होता है जो हमारा इनकम का पार्ट नहीं बनता है, ठीक है। दस हज़ार अलाउंसेस मिला, Income Tax एक्ट में प्रोविजन है, दस हज़ार में तुम्हारा पाँच हज़ार जाओ छूट हो गया, अच्छे इस पे तुम्हारा टैक्स नहीं लगेगा, तो जो पाँच हज़ार बचा ना ये हमारा यहाँ पे इनकम हो गया, ठीक है। ऑब्वियसली जो जो हमारा एलिमेंट Income Tax यहाँ पे आएगा, ठीक है, सबको हम लोग ऐड करना पड़ेगा, सबको ऐड करेंगे तभी तो हमारा इनकम निकलेगा, ठीक है। जो कुछ हमारा एलिमेंट यहाँ पे आएगा सबको ऐड करना पड़ेगा। तो ये फॉर्मेट बेसिकली वही चीज़ बता रहा है कि जो कुछ तुम्हारा एलिमेंट salary head के अंडर आएगा उसको तुम इस तरह से एक स्टेटमेंट बना लो, सबको ऐड कर दो, तुम्हारा सैलरी इनकम निकल गया। कैसे निकलेगा, बेसिक सैलरी बोल रहा है ले लो, फी बोनस ले लो, अलाउंसेस वगैरह को ले लो, ठीक है। अलाउंसेस वगैरह में जो भी अलाउंसेस आएगा उसको, उसमें से अगर कुछ एग्जेम्पशन है तो उसको लेस करके हम लोग को लिखना है, ठीक है। टोटल अलाउंसेस जो मिलता है उसमें से कुछ हमारा एग्जेम्प्ट हो जाता है। एग्जेम्प्ट कहने का मतलब जिस पे टैक्स नहीं लगेगा, जो इनकम का पार्ट नहीं बनेगा, ठीक है। तो ऑब्वियसली उसको यहाँ पे नहीं लेंगे इनकम निकालने के लिए, ठीक है, salary head का इनकम निकालने के लिए। इंटरटेनमेंट अलाउंसेस ले लो, ठीक है। परक्विजिट कहने का मतलब हो गया जो भी तुमको बेनिफिट मिला, जैसे अभी हम लोग यहाँ पे समझ रहे थे ना, घर मिल गया, तो Income Tax डिपार्टमेंट क्या बोलता है ना, ये जो घर मिला ना ये तुम्हारे लिए बेनिफिट है, इनकम है, इस पे भी हम टैक्स लेंगे। अब एम्प्लॉय को दिक्कत ये हो गया कि ये जो हमको बेनिफिट मिला ये हमारा कितना इनकम है, कितना इनकम आप इसको मानने वाले हैं। तो डिपार्टमेंट जो है Income Tax लॉ है, ये यहाँ पे एक लॉ बना के रखा है Income Tax लॉ, ठीक है। वहाँ पे उसका प्रोविजन है कि कैसे उसका वैल्यूएशन होगा। जो भी वैल्यूएशन का प्रोविजन है उसके बेसिस पे उस बेनिफिट का, नॉन मॉनेटरी बेनिफिट का, नॉन मॉनेटरी बेनिफिट का जो भी वैल्यू आ रहा है वो हमारा इनकम हो जाएगा। जैसे जो घर मिला, ठीक है, तो उसका Income Tax लॉ के बेसिस पे जो वैल्यू आएगा वो हमारा इनकम हो जाएगा। गा, गाड़ी मिल गया, कार मिल गया, ठीक है, तो उसका भी वैल्यू निकलेगा, वो हमारा इनकम हो जाएगा। तो यही सब कुछ को बेसिकली हम लोग यहाँ पे ऐड करते हैं, ठीक है। ये जो कुछ बना हुआ है ना स्टेटमेंट, ये वही है, सब कुछ को यहाँ पे हम लोग ऐड करते जाएंगे, ठीक है। जो हम लोग को लीव ट्रेवल कंसेशन मिला ये सब चीज़ भी लेना है, gratuity, uncommuted pension, commuted pension अगर टैक्सेबल है तो, ठीक है।
उसके बाद यहाँ तक हमारा सब चीज़ को ऐड कर देंगे तो ये हम, हमारा आ जाएगा ग्रॉस सैलरी। अच्छा, ग्रॉस सैलरी जो हमारा होता है ना, मतलब ये ग्रॉस Income from Salary हो गया। अब क्या होता है, Income Tax एक्ट में कुछ प्रोविजन है डिडक्शन का। डिडक्शन कहने का मतलब इतना तुमको छूट मिल जाएगा, इतना पैसा तुम्हारा इनकम से हट जाएगा, घट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है ना, डिडक्शन जो हम लोग को Income Tax एक्ट में पढ़ते हैं ये दो टाइप का होता है। एक हम लोग को ग्रॉस टोटल इनकम में मिलता है और एक पार्टिकुलर हेड के अंडर मिलता है। जैसे भी सैलरी हेड पढ़ रहे हैं ना, तो सैलरी हेड का जो ग्रॉस सैलरी आएगा इसमें से कुछ हम लोग को डिडक्शन मिलेगा, इसके बाद जो बैलेंस बचेगा ना ये हमारा नेट सैलरी होगा, या तो Income from Salary इसको बोलेंगे या तो नेट सैलरी भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा इस तरह से नेट सैलरी निकलता है। यहाँ पे जो डिडक्शन मिलता है ना सैलरी, सैलरी हेड के अंडर, उसके बारे में प्रोविजन है सेक्शन 16 के अंडर। सेक्शन 16 में हम लोग तीन डिडक्शन के बारे में पढ़ते हैं, एक स्टैंडर्ड डिडक्शन, दूसरा इंटरटेनमेंट अलाउंसेस और तीसरा प्रोफेशनल टैक्स। ये सब क्या होता है, ये सब चीज़ के बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अभी हम लोग बस एक एट अ ग्लांस समझने का कोशिश कर रहे थे क्या कुछ हम लोग को यहाँ पे कर-, करना होता है, क्या कुछ हम लोग को यहाँ पे पढ़ना होता है, ठीक है। अब हम लोग आगे एक बार बढ़ते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे देखें, यहाँ पर अगर हम लोग ये समझने का कोशिश करें कि किस इनकम को हम लोग सैलरी बोल सकते हैं, कौन सा बेनिफिट्स हमारा सैलरी के अंडर आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर ये बोला गया है कि जो भी पेयर पे ही है ना, पेयर मतलब जो पेमेंट कर रहा है, पे मतलब जो पेमेंट रिसीव कर रहा है, जो इनकम रिसीव कर रहा है, उसके बीच एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का रिलेशनशिप होना चाहिए। Until and unless there is a relationship of employer and employee between payer and payee, it can't be consider as a salary income, ठीक है। और जब तक वो सैलरी इनकम नहीं होगा ऑब्वियसली वो हमारा सैलरी हेड में नहीं आएगा, ठीक है। तो this is the first condition, ठीक है, for, uh, considering any income as a salary. उसके बाद यहाँ पे क्या बोला गया, फुल टाइम जॉब हो या पार्ट टाइम जॉब हो, फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट हो या पार्ट टाइम एम्प्लॉयमेंट हो, दोनों तरह का इनकम हमारा सैलरी हेड में ही आता है। अगर हम सैलरी को फॉरगो कर चुके हैं, ठीक है, तो भी हमारा जो इनकम होगा ना उसको सैलरी हेड के अंडर कंसिडर किया जाएगा। अगर सरेंडर किए हैं तो हमारा सरेंडर अगर किए हैं हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट को, तो ये हमारा सैलरी हेड के सैलरी हेड में उसको इनकम नहीं माना जाता, ठीक है। ये सब चीज़ के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद बेसिक ऑफ चार्ज जो है, यहाँ पे जो हम लोग का सैलरी चार्जेबल होता है, ये, अ, ये हमारा रिसिप्ट और due whichever is earlier उसके बेसिस पे चार्ज होता है। मतलब हमारा सैलरी या तो रिसीव हो गया या तो ड्यू हो गया, ठीक है, दोनों में से जो पहले होगा उस बेसिस पे उसको इनकम मान लिया जाएगा। आगे अगर हम लोग यहाँ पे रिफर करें तो एक यहाँ पे हम लोग का है सेक्शन 17, सेक्शन 17 जो ये बेसिकली सैलरी का डेफिनेशन इसमें है, ठीक है। सैलरी को डिफाइन करने का कोशिश किया गया है यहाँ पे, क्या सैलरी का मीनिंग होता है। यहाँ पे बोलता है सैलरी का जो मीनिंग होता है ना, अगर इस यहाँ पे हम लोग रीड करें, the meaning of term salary for the purpose of income tax is much wider than what is normally understood, ठीक है। जो हम लोग जनरली सैलरी का मीनिंग समझते हैं उससे यहाँ पे सैलरी का जो मीनिंग है ये वाइडर है, वाइडर सेंस में हम लोग यहाँ पे इसको यूज करते हैं। The term salary for the purpose of income tax will include both monetary benefit as well as non monetary facilities. जो भी मॉनेटरी पेमेंट मिला या नॉन मॉनेटरी फैसिलिटीज मिला from the employer to employee, everything is salary from income tax point of view, ठीक है। सैलरी का जो यहाँ पे डिफिनेशन है इसमें बोला गया है कि ये सब कुछ को हम लोग सैलरी में इंक्लूड किया जाएगा, ये सब कुछ यहाँ सैलरी में इंक्लूड हो। वेजेज, जो भी उसको मंथली वेजेज या सैलरी मिल रहा है वो तो सैलरी है ही, जो एनुटी या पेंशन मिल रहा है ना वो भी हमारा सैलरी ही है, सैलरी हेड में ही वो इनकम आएगा। ग्रेचुइटी मिला तो वो भी हमारा सैलरी है, सैलरी हेड में इनकम आएगा। अगर एम्प्लॉय को कुछ फी मिल रहा है, कमीशन मिल रहा है या परक्विजिट मिल रहा है या प्रॉफिट इन लियो ऑफ और in addition to any salary, ठीक है, और वेजेस, ठीक है, तो ये सब कुछ भी हमारा सैलरी का ही पार्ट होगा। एडवांस सैलरी अगर रिसीव हुआ तो भी वो सैलरी का पार्ट होगा, वो भी सैलरी हेड का, सैलरी हेड में उसको इनकम मान लिया जाएगा। बाद में फिर उसको जब वो ड्यू होगा तब उस टाइम पर टैक्स देना नहीं होता। Any payment received in respect of any period of leave not availed by the him, मतलब जिसको हम लोग बोलते हैं लीव इनकैशमेंट, ठीक है। हमारा जनरली क्या होता है, जॉब में जब हम लोग होते हैं तो एम्प्लॉयर हम लोग को कुछ पेड सैलरी अलाउ करता है, एक महीने का, दो महीने का, ठीक है, एक साल में तुम एक महीना का छुट्टी ले लेना, उसके बदले भी तुमको पेमेंट मिल जाएगा। हम लोग क्या किए, वो जो छुट्टी नहीं लिए उसके बदले कैश ले लिए, तो जो ये हम लोग को लीव इन कैश करवाए ना, लीव के बदले जो कैश ले लिए उसको बोलते हैं लीव इनकैशमेंट, और वो भी हमारा सैलरी हेड के अंडर ही वो इनकम आता है, मतलब वो भी हमारा सैलरी का पार्ट है, ठीक है। प्रोविडेंट फंड में जो कंट्रीब्यूशन होता है आरपीएफ में, वो भी हमारा सैलरी हेड का पार्ट होता है, ठीक है। तो ये सब कुछ यहाँ पे सैलरी का मीनिंग है। अब यहाँ पे जो हम लोग पढ़ेंगे ना ये चैप्टर को मेनली किस तरह से हम लोग पढ़ेंगे, जो अभी ऊपर हम लोग देखे थे यहाँ पे आएगा सैलरी हेड में क्या, जो कुछ भी बेनिफिट मिला, जो कुछ बेनिफिट एम्प्लॉय को मिला एम्प्लॉयर से, everything will come under salary head, ठीक है। इस चैप्टर को हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे कैसे, यहाँ पे मेनली हम लोग को समझना क्या है ना, मेनली हम लोग को समझना है जो भी बेनिफिट आएगा ना वो क्या पूरा टैक्सेबल होगा या उसमें से कुछ एग्जेम्प्ट हो जाएगा। एग्जेम्प्ट कहने का मतलब जो हमारा इनकम का पार्ट नहीं बनेगा, ठीक है।
तो यहाँ पे इस चैप्टर को पढ़ने के लिए सबसे पहले हम लोग रिटायरमेंट के टाइम जो जो चीज़ हम लोग को मिलता है ना, उसका प्रोविजन समझते हैं। कहने का मतलब ये हुआ, जो ग्रेचुटी हम लोग को रिटायरमेंट के टाइम मिलेगा, क्या वो पूरा एग्जेम्प्ट होगा या कुछ उसमें छूट मिलने वाला है, ठीक है, कुछ पूरा टैक्सेबल होगा या कुछ एग्जेम्प्ट है। टैक्सेबल कहने का मतलब हमारा होता है जिसपे जो जिसपे टैक्स लगने वाला है, टैक्सेबल मतलब जिसपे टैक्स लगने वाला है, और एग्जेम्प्ट कहने का मतलब होता है जो हमारा जिसपे टैक्स नहीं लगेगा। टैक्सेबल मतलब जिस पर टैक्स लगेगा, जिस पार्ट पर टैक्स लगेगा, पार्ट ऑफ इनकम पर, पार्ट ऑफ इनकम पर टैक्सेबल मतलब क्या हो गया, जो हमारा इनकम जिस पर जो हमारा जिस पर टैक्स लगने वाला है, ठीक है, जिस पार्ट ऑफ इनकम पे टैक्स लगने वाला है, मतलब टैक्स कैसे लगेगा, वो हमारा इनकम का पार्ट हो जाएगा। एग्जेम्प्ट मतलब क्या होता है, जिस पे हमारा टैक्स नहीं लगने वाला है, जिस पार्ट ऑफ इनकम पर टैक्स नहीं लगेगा, मतलब टैक्स नहीं लगेगा, इसका मतलब ये हुआ कि हमारा वो टोटल इनकम का पार्ट होगा ही नहीं, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले रिटायरमेंट बेनिफिट्स में जो कुछ हम लोग को मिलता है हम लोग उसके प्रोविजन को समझते हैं। जैसे ग्रेचुटी, क्या ग्रेचुटी हमारा पूरा एग्जेम्प्ट होता है या पूरा टैक्सेबल होता है या पार्टली टैक्सेबल होता है, सबसे पहले हम लोग इसको समझते हैं। सबसे पहले हम लोग ये समझने का कोशिश करते हैं ग्रेचुटी होता क्या है, ठीक है। ग्रेचुटी के बारे में थोड़ा हम लोग देख लेते हैं। Gratuity is a voluntary payment made by employer in appreciation of service render by the employee. Generally क्या होता है ना, जब कोई एम्प्लॉय रिटायर करता है, ठीक है, तो एम्प्लॉयर उसको कुछ वॉलेंट्री पेमेंट कर देता है, जिसको एज अ ग्रेचुटी हम लोग बोलते हैं। ग्रेचुटी टर्म बेसिकली उसके लिए यूज करते हैं, ठीक है। ग्रेचुटी कहने का मतलब यही हुआ कि जब हम लोग रिटायर करते हैं ना, तो कुछ हम लोग को लमसम पेमेंट देता है एज अ ग्रेचुटी। कौन देता है? एम्प्लॉयर, जिसको हम लोग यहाँ पे ग्रेचुटी बोलते हैं। Nowadays gratuity has become a normal payment applicable to all employees. आज के डेट में ग्रेचुटी हर एक एम्प्लॉय को मिलता है। In fact gratuity act 1972 is a statutory recognition of the concept of gratuity. Payment of gratuity act 1972 जो है, ये भी हमारा क्या होता है, एक इससे रिलेटेड लॉ बना हुआ है जिसमें बोला गया है कि इसको किस टाइप के एम्प्लॉयर को ग्रेचुटी देना है, ठीक है। तो जो भी हो, ठीक है, ये हमारा ग्रेचुटी ये क्या हो गया, जब रिटायर करते हैं तो एक पेमेंट कुछ मिलता है एम्प्लॉयर से एज अ ग्रेचुटी, जो इसलिए दिया जाता है कि तुम लंबा समय तक काम किया तो सैलरी वगैरह तो तुमको दिए और तुम ये भी पैसा लेके चल जाओ, ठीक है। तो ये जो ग्रेचुटी मिला ना, ये हमारा टैक्सेबल होगा या एग्जेम्प्ट, पार्शियली टैक्सेबल होगा या पार्शियली एग्जेम्प्ट, यही सब कुछ हम लोग को यहाँ पे समझना है। इसके बारे में जो प्रोविजन दिया हुआ है ये सेक्शन टेन टेन में दिया हुआ है, जहाँ पे ये बताया गया कि कितना हमारा एग्जेम्प्ट होगा, क्या एग्जेम्प्ट होगा, क्या टैक्सेबल होगा, ठीक है। इसको समझने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, ग्रेचुटी जो मिलता है ना, ग्रेचुइटी जो मिल रहा है, ठीक है, ये हम लोग को ये देखना पड़ेगा ग्रेचुइटी जो मिला ये किसको मिला। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय ग्रेचुइटी जो मिला वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय अगर है, ठीक है, तो उसके केस में ना पूरा एग्जेम्प्ट है। फुली एग्जेम्प्ट करने का मतलब उसका कोई भी अमाउंट पे टैक्स लगने वाला नहीं है। दस लाख मिले, पंद्रह लाख मिले, बीस, पचास लाख, एक करोड़ मिल जाए, ठीक है, उसका पूरा एग्जेम्प्ट है, कुछ भी अमाउंट पे उसका टैक्स नहीं लगेगा। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को एज अ ग्रेचुइटी कुछ भी मिला तो पूरा एग्जेम्प्ट। नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में क्या होगा, यहाँ पे हम लोग को सबसे पहले ये देखना होता है कि उस जो नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय जहाँ से रिटायर किया उस ऑर्गेनाइजेशन में payment of gratuity applicable है या नहीं है। अगर अप्लीकेबल है तो वहाँ पर एग्जेम्पशन मिलेगा, नहीं अप्लीकेबल है तो वहाँ पर भी एग्जेम्पशन मिलेगा, ठीक है। लेकिन कितना मिलेगा ये डिपेंड करता है कि उस ऑर्गेनाइजेशन पे payment of gratuity act applicable है या नहीं है, ठीक है। अगर अप्लीकेबल है तो यहाँ पे कितना एग्जेम्पशन मिलेगा, इसके लिए क्या बोला गया है इस लॉ में, ठीक है, कि Income Tax एक्ट में कि तुम तीन अमाउंट ले लो, तीन अमाउंट ले लो, तीनों में जो तुम्हारा सबसे कम होगा ना वही उतना ही अमाउंट तुम्हारा ग्रेचुइटी एग्जेम्प्ट हो जाएगा। कौन कौन सा तीन अमाउंट लेने के लिए बोलता है, सबसे पहले बोलता है एक्चुअल ग्रेचुइटी जो रिसीव किया ना वो अमाउंट तुम बताओ। दूसरा बोलता है स्टेचुरी लिमिट हमारा एक यहाँ पे फिक्स है, मैक्सिमम लिमिट, मैक्सिमम लिमिट हमारा फिक्स है कि तुमको बीस लाख तक का एग्जेम्पशन देंगे, दो अमाउंट हो गया। तीसरा बोलता है एक चीज तुम कैलकुलेट कर लो, ये कैसे कैलकुलेट होगा, फिफ्टीन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी सिक्स, इसको याद रखने का तरीका पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी, ठीक है, fifteen divided by twenty six into number of completed year of service, जितना दिन तुम जॉब किया, जितना कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस है उसको मल्टीप्लाई करो फिफ्टीन डिवाइडेड बाय सिक्सटीन से इनटू सैलरी पर मंथ, और इस कैलकुलेशन से जो अमाउंट आएगा, ठीक है, एक एक्चुअल ग्रेचुइटी रिसीव किया सो, दूसरा मैक्सिमम लिमिट बीस लाख और तीसरा यहाँ का कैलकुलेशन से जो अमाउंट आया, तीनों को तुम कंपेयर करो, उसमें जो सबसे कम होगा वही तुम्हारा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। Let's, let suppose actual gratuity जो रिसीव किया ये था पंद्रह लाख रुपया, ठीक है, मैक्सिमम लिमिट तो हमेशा बीस लाख रहेगा, इसमें कुछ चेंज होने वाला नहीं। ये जो है यहाँ से मान लेते हैं आ गया बारह लाख रुपये इस कैलकुलेशन से, तो तीनों में सबसे कम कौन सा, बारह लाख, तो बारह लाख एग्जेम्प्ट हो जाएगा। मतलब जो वो एम्प्लॉय नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को जो पंद्रह लाख का ग्रेचुइटी मिला उसमें से बारह लाख एग्जेम्प्ट, तीन लाख उसका टैक्सेबल, जो तीन लाख टैक्सेबल हुआ वही हमारा सैलरी हेड के अंडर इनकम में एड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जहां पर payment of gratuity act applicable नहीं है, यहाँ पर भी बोलता है तुम तीन अमाउंट ले लो, कौन कौन सा, एक सबसे पहले बोलता है एक्चुअल ग्रेचुइटी जो तुम्हारा है वो, दूसरा मैक्सिमम लिमिट जो है ये तुम ले लो, तीसरा यहाँ पे जो कैलकुलेट करेंगे ना इसका कैलकुलेशन थोड़ा सा अलग है पेमेंट ऑफ ग्रेचुइटी एक्ट के कंपेयर में। यहाँ पे क्या बोलता है, सबसे पहले वन बाय टू ले लो, उसके बाद number of completed year of service ले लो, और तीसरा एवरेज सैलरी निकाल लो। फिर तीनों को तुम कंपेयर करो, ये तीनों को एक दो तीन, तीनों में जो तुम्हारा सबसे कम होगा ना, तीनों में जो तुम्हारा सबसे कम होगा वही तुम्हारा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो इस तरह से गवर्नमेंट एम्प्लॉय और नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में हम लोग ग्रेचुइटी का एग्जेम्पशन कैलकुलेट करेंगे। ये था समरी, ठीक है।
ग्रेचुइटी कितना एग्जेम्प्ट होगा। सो गवर्नमेंट एम्प्लॉय में पूरा एग्जेम्प्ट, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय में चेक करना पड़ेगा payment of gratuity act applicable है या नहीं है, उस पर डिपेंड करेगा कितना उसका एग्जेम्प्ट होगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ ये समझना हम लोग को पड़ेगा, number of completed year of service मतलब क्या। यहाँ पर जो है payment of gratuity act applicable जहाँ पर है, यहाँ पर number of completed year of service का मतलब ये हुआ जो पूरा कंप्लीट है, ठीक है, जो ईयर पूरा कंप्लीट, जैसे अगर पंद्रह साल छः महीना, पंद्रह साल चार महीना काम किया तो पंद्रह साल तो है ही, प्लस चार महीना जो है ना इसको इग्नोर कर देना है। अगर ये चार महीना जो है ना छः महीना से प्लस होता, कहने का मतलब ये हुआ इस केस में हमारा हो जाएगा पंद्रह साल, फिफ्टीन ईयर्स। अगर कोई एम्प्लॉय होता सेवनटीन ईयर्स नाइन मंथ कम किया हुआ, तो नाइन मंथ जो है ये सिक्स मंथ से ज़्यादा है ना, seventeen months, seventeen years nine month, ठीक है, तो इसको एटीन ईयर्स ले लेते हैं, ठीक है। कब? पेमेंट ऑफ ग्रेचुइटी एक्ट में। यहाँ पर हम लोग केवल कंप्लीटेड ईयर को लेंगे, मतलब अगर कोई एम्प्लॉय twenty two years ten month भी काम कर रहा है ना, तो भी यहाँ पे ट्वेंटी टू ईयर्स ही माना जाएगा। किसमें? जहाँ पे payment of gratuity act applicable नहीं है। यहाँ पे number of completed year of service कहने का मतलब ये है। यहाँ पे कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस कहने का मतलब जो कंप्लीटेड है वो भी लेना है, प्लस जो हमारा सिक्स मंथ से ज़्यादा फ्रैक्शन में ईयर है ना उसको भी एक साल मान लेना है। सिक्स मंथ से कम रहेगा तो इग्नोर कर देना है, यहाँ पर पे फ्रैक्शन वाला लेना ही नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा number of completed year of service हो गया। सैलरी पर मंथ यहाँ पे जो निकलेगा ना, इसके लिए क्या हम लोग को करना है, बेसिक सैलरी लेना है। यहाँ पे हम बात करें पेमेंट ऑफ ग्रेचुइटी एक्ट में सैलरी का जो मीनिंग है, ये यहाँ पे हम लोग लास्ट मंथ का बेसिक सैलरी लेंगे, डीए लेंगे, डीए हमारा इन टर्म्स हो या नॉट इन टर्म्स हो, दोनों केस में ले लेना है। और तीसरा नहीं, ये दो ही चीज़ यहाँ पे लेना है, ठीक है। दोनों का जो हमारा टोटल आएगा इसी को हम लोग यहाँ पे सैलरी पर मंथ मानेंगे और यहाँ पे हमारा निकल जाएगा कैलकुलेशन। ये तो फिक्स रहेगा, ये निकल गया, ये निकल गया। यहाँ पे ये तो फिक्स रहेगा one by two number of completed year of service में केवल कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस लेना है, फ्रैक्शन को यहाँ पे पूरा इग्नोर कर देना है। एवरेज सैलरी मतलब यहाँ पे लास्ट टेन मंथ्स का हम रोज एवरेज सैलरी निकालेंगे। लास्ट टेन मंथ का हम लोग को बेसिक सैलरी लेना है, डीए तब लेंगे अगर इन टर्म्स रहा। और तीसरा हम लोग को लेना है टर्न, अगर कमीशन हमारा फिक्स्ड परसेंटेज है, कमीशन अगर हम लोग का फिक्स्ड परसेंटेज ऑन टर्नओवर है, तो ये तीनों पिछला दस महीना का ले लेंगे, उसका एवरेज निकाल लेंगे, वही अमाउंट हम लोग को यहाँ पे ले लेना है और इस तरह से हमारा ग्रेचुइटी का एग्जेम्पशन निकल जाएगा। अब हम लोग समझते हैं पेंशन के प्रोविजन को। पेंशन कहने का मतलब क्या होता है, जब कोई एम्प्लॉय रिटायर कर गया ना, जब कोई एम्प्लॉय रिटायर कर जाता है तो रिटायरमेंट के बाद एम्प्लॉयर उसको कुछ पेमेंट देते रहता है, जिसको हम लोग पेंशन बोलते हैं, ठीक है। तो जो पेंशन हम लोग को मिलता है ना, मंथली पेंशन जो मिलेगा, जो हम लोग को मंथली पेंशन मिलता है, मतलब रिटायरमेंट के बाद हमारा एम्प्लॉयर बोल के रखा था दस हज़ार रुपया पर मंथ तुमको देते रहेंगे, ठीक है। तो जो हम लोग मंथली पेमेंट अगर दस दस हज़ार रुपया हर एक मंथ लेते रहें, ठीक है, तो ये हमारा अनकम्यूटेड पेंशन इसको बोलते हैं या मंथली पेंशन बोलते हैं। ये हमेशा फुली टैक्सेबल होगा। Employee government employee non government employee doesn't matter, अगर मंथली पेंशन कुछ भी मिल रहा है तो फुल्ली टैक्सेबल है। दूसरा होता है कम्यूटेड पेंशन। कम्यूटेड पेंशन या तो इसको बोलते हैं लमसम पेंशन। ये क्या होता है, होता क्या है ना, जब हम लोग कोई एम्प्लॉय रिटायर किया, ठीक है, जब कोई एम्प्लॉय रिटायर किया तो उसको मंथली दस हज़ार रुपया दस दस हज़ार रुपये पेंशन मिलना था। एम्प्लॉय अपने एम्प्लॉयर से बात किया कि तुम हमको हर एक मंथ दस दस हज़ार रुपये मत दो, तुम एक काम करो हमको हर एक मंथ चार चार हज़ार रुपये ही देना, बाकी पैसा तुम हमको एक साथ दे दो, ठीक है। तो उसको हम लोग बोलते हैं lump sum payment, lump sum payment या कम्यूटेड पेन, कम्यूटेड पेंशन, ठीक है, लमसम पेंशन या कम्यूटेड पेंशन, ठीक है। तो जो हम लोग लमसम पेंशन ले लेते हैं ना या कम्यूटेड पेंशन ले लेते हैं, इसमें हम लोग को कुछ एग्जेम्पशन मिलता है। कितना एग्जेम्पशन मिलेगा डिपेंड करता है कि वो एम्प्लॉय गवर्नमेंट एम्प्लॉय या नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, अगर commuted pension government employee receive कर रहा है, lump sum pension government employee receive कर रहा है, तो उसके हैंड में पूरा एग्जेम्प्ट है, उसको किसी कुछ, कुछ भी पोर्शन पे टैक्स नहीं देना, फुल्ली एग्जेम्प्ट। अगर वो नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यहाँ पे ये चीज़ हम लोग को देखना पड़ेगा कि जो non government employee pen, lump sum pension receive किया, क्या इसके साथ वो ग्रेचुइटी उसको मिला था क्या? अगर ग्रेचुइटी मिला था तो उसको एग्जेम्पशन मिलेगा, ठीक है। न ग्रेचुइटी नहीं मिला था तब भी उसको एग्जेम्पशन मिलेगा। केवल अंतर ये है अगर ग्रेचुइटी नहीं मिला है, ठीक है, तो उसको ज़्यादा एग्जाम एग्जेम्पशन मिलेगा, ग्रेचुइटी मिला है तो उसको एग्जेम्पशन थोड़ा कम मिलेगा। अगर ग्रेचुइटी मिला है, अगर ग्रेचुइटी रिसीव किया, if gratuity receive, तो जो यहाँ पे एग्जेम्पशन मिलेगा ना, एग्जेम्प्ट जो हमारा होगा ये हो जाएगा कितना, जो टोटल पेंशन का अमाउंट है उसका वन बाय थर्ड। अगर ग्रेचुइटी नहीं रिसीव किया, अगर ग्रेचुइटी नहीं रिसीव किया तो कितना एग्जेम्प्ट होगा, टोटल पेंशन का one by two. Gratuity receive किया तो टोटल पेंशन का वन बाय थर्ड, अगर ग्रेचुइटी नहीं रिसीव किया तो टोटल पेंशन का वन बाय टू, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन में क्या दिया हुआ रहता है कि हम लोग यहाँ पे एक वर्ड यूज किया गया है टोटल पेंशन। टोटल पेंशन कहने का मतलब है जो हमारा टोटल पेंशन है, ठीक है। क्वेश्चन में दिया हुआ रहता है सिक्सटी परसेंट पेंशन कोई एम्प्लॉय कम्यूट करवाया, ठीक है, लिया लमसम में ले लिया और उसके बदले उसको छह लाख रुपया मिल रहा है। तो ये जो छह लाख का अमाउंट है ना, ये हमारा टोटल पेंशन है। ये छह लाख जो है हमारा, ये सिक्सटी परसेंट जो हम कम्यूट करवाएँ उसके बदले मिला, सिक्सटी परसेंट जो हम लोग लमसम में लिए उसके बदले मिला। तो टोटल पेंशन कितना हो जाएगा, टोटल इसका सिक्सटी इंटू हंड्रेड, ठीक है, मतलब दस लाख हमारा टोटल पेंशन था। अब दस लाख का हम लोग वन थर्ड या वन बाय टू जो भी करना होगा उस तरह से कैलकुलेट करेंगे। तो कुछ इस तरह से हमारा पेंशन का जो है एग्जेम्पशन निकल जाएगा, ठीक है। तो ये दो चीज़ जो था अभी हम लोग रिटायरमेंट बेनिफिट्स के बारे में पढ़े, ठीक है। इसमें से एक जो हम लोग मंथली पेंशन पढ़े ना, ये हमारा आफ्टर रिटायरमेंट बेनिफिट्स था, ठीक है। तो हम लोग आफ्टर रिटायरमेंट बेनिफिट्स का भी एक पार्ट यहाँ पे पढ़ लिए। रिटायरमेंट बेनिफिट में क्या पढ़े, ग्रेचुइटी प्लस कम्यूटेड पेंशन, ठीक है। अनकम्यूटेड पेंशन जो था या मंथली पेंशन था वो आफ्टर रिटायरमेंट वाला पार्ट, पार्ट था। तीसरा हम लोग देखते हैं, तीसरा और रिटायरमेंट के टाइम हम लोग को क्या मिलता है। जब हम कोई एम्प्लॉय रिटायर करता है ना तो उसको एक चीज़ और मिलता है, एक सैलरी के फॉर्म में एक चीज़ और मिलता है जिसको हम लोग बोलते हैं लीव इनकैशमेंट। लीव इनकैशमेंट क्या होता है, जब कोई एम्प्लॉय कहीं पे जॉब कर रहा है ना तो उसको कुछ छुट्टी मिलता है, पेड छुट्टी, ठीक है, पेड लीव। पेड लीव कहने का मतलब ये हुआ कि एक साल में हमारा एम्प्लॉयर अलाउ किया कि तुम पच्चीस दिन छुट्टी ले लेना, उसके बदले तुमको, उसके बदले तुमको सैलरी भी देंगे और पच्चीस दिन तुम छुट्टी भी ले लेना। तो ये हमारा होता है लीव, ठीक है।
अगर कोई एम्प्लॉय अपने लीव को अवेल नहीं किया, 25 दिन जो उसको छुट्टी मिला था ना उसको अवेल नहीं किया, वो 25 दिन भी काम कर दिया, मतलब पूरा साल भर काम कर दिया, तो यहाँ पे एम्प्लॉयर क्या क्या बोलता है, ठीक है, कि जो तुम्हारा 25 दिन का छुट्टी बचा हुआ है ना इसके बदले तुम कैश ले लो, एम्प्लॉय उसके बदले कैश ले लिया। तो इस टाइप से जो हम लोग कैश लिए ना लीव के बदले, लीव को जो इनकैश करवा लिए, इनकैश कहने का मतलब होता है उसको कैश में कन्वर्ट करवा लेना, तो ये भी हमारा सैलरी हेड के अंडर इनकम हो जाता है, ये भी हमारा एम्प्लॉयर से एक मिलने वाला बेनिफिट है और ये हमारा सैलरी हेड का पार्ट होगा और उस पर भी हम लोग को टैक्स देना होगा। तो लीव जो इनकैशमेंट होता है ना, इसके इसके लिए एग्जेम्पशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, यहाँ पे हम लोग को ये समझना है। इसके बारे में प्रोविजन क्या है, अगर लीव इनकैशमेंट हमको ऑन जॉब मिला, जब हम जॉब में थे, जॉब में थे और उस टाइम अगर सैलरी को इनकैश करवा रहे हैं ना, तो हमेशा टैक्सेबल होगा, एम्प्लॉय गवर्नमेंट हो या नॉन गवर्नमेंट हो, डजेंट मैटर। एग्जेम्पशन किस सैलरी के लिए, किस लीव इनकैशमेंट के लिए मिलेगा, जो हम लोग रिटायरमेंट के टाइम पे लिए, ठीक है। अगर रिटायरमेंट के टाइम पे हम लोग कुछ लीव इनकैशमेंट करवाए हैं, ठीक है, तो उसमें हम लोग को एग्जेम्पशन मिलेगा। कितना मिलेगा डिपेंड करता है, प्रोविजन को समझना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले जो हम लोग ऑन जॉब मिल लिए, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है ना, leave salary received during the period of service is fully taxable. During the job मिला तो पूरा टैक्सेबल, अगर रिटायरमेंट के टाइम मिला तो कितना एग्जेम्प्ट होगा डिपेंड करता है एम्प्लॉय क्या है, एम्प्लॉय किस टाइप का। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, अगर लीव इनकैशमेंट जो रिसीव किया वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय, तो उसके हैंड में पूरा taxable, fully exempt from tax, ठीक है। तो इसको भी हम लोग उसी तरह से बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम इसलिए नहीं बना रहे हैं क्योंकि टाइम लगेगा, ठीक है। उसी तरह से एक पिक्चर बना सकते हैं, वहाँ पे दिखाएंगे फुल्ली गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में fully exempt, non government employee के केस में एग्जेम्पशन सो मिलेगा। इसके लिए बोलता है तुम चार चीज़ बताओ, ठीक है। चार चीज़ क्या क्या हम लोग को देखना है, एक मैक्सिमम लिमिट मतलब स्टेचुरी लिमिट यहाँ पे तीन लाख का है। दूसरा बोलता है जो एक्चुअल तुमको लीव सैलरी मिला, ठीक है, जो लीव इनकैशमेंट का अमाउंट मिला वो बता दो। तीसरा बोलता है ten month salary into ten month salary कहने का मतलब हुआ टेन इंटू जो हमारा यहाँ पे एवरेज सैलरी होगा, ये हम लोग को लेना है, ठीक है। ये चीज एक बता, ये बोल रहा है ये कैलकुलेट करके बताओ। चौथा बोलता है leave credit, leave credit into average salary, ठीक है, एवरेज सैलरी बोल रहे हैं, इसको तुम कैलकुलेट करके बताओ। ये चारों में जो तुम्हारा कम होगा ना वही तुम्हारा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अभी हम लोग क्या पढ़ें, गवर्नमेंट एम्प्लॉय पूरा एग्जेम्प्ट, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय तो कितना एग्जेम्प्ट होगा, इसके लिए चार अमाउंट हम लोग को देखना है, चार अमाउंट कंपेयर करेंगे। क्या क्या चार अमाउंट है, पहला तीन लाख का लिमिट, दूसरा लीव सैलरी जो हम लोग लीव इनकैशमेंट मिला उस चीज़ को लेना है, तीसरा हम लोग को क्या लेना है टेन इंटू एवरेज सैलरी। ये कहाँ से लिख दिया, यहाँ पे तो कुछ और लिखा हुआ है, वही चीज़ है, इसको हम ये मैथमेटिकली लिख रहे हैं। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ten month salary. Ten month salary मतलब क्या, टेन इंटू एवरेज सैलरी क्यों लिखे, यहाँ पे सैलरी का मतलब जो है ना, यहाँ पे जो सैलरी लिखा हुआ है इसका मतलब ये एवरेज सैलरी, आगे हम लोग अगर यहाँ पे पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। On the basis of average salary of last ten month, ठीक है, तो लास्ट टेन मंथ का जो हमारा एवरेज सैलरी आएगा उसको टेन से मल्टीप्लाई कर देना है, तो इसको मैथमेटिकली इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। तीसरा अमाउंट हम लोग को ये लेना है। चौथा क्या लेना है, लीव क्रेडिट इनटू जो हमारा एवरेज सैलरी आया, एवरेज सैलरी जो हम लोग ऊपर कैलकुलेट करेंगे वही यहाँ पे लिख देंगे। लीव क्रेडिट क्या हुआ, लीव क्रेडिट कहने का मतलब हुआ जो हम लोग को लीव मिला था उसमें से जो लीव हम लोग ले लिए, ठीक है, उसके बाद जो बैलेंस बचा, मतलब बचा हुआ छुट्टी, जो हमारा बचा हुआ छुट्टी है ना वही है लीव क्रेडिट, ठीक है। लीव क्रेडिट मतलब जो हमारा बचा हुआ छुट्टी है। हमारा जब हम जॉब किए, जब हम लोग जॉब किए पंद्रह साल, ठीक है, हर एक साल हम लोग को एक एक मंथ का लीव मिल रहा था, मतलब पंद्रह मंथ, ठीक है। जॉब के टाइम में हम बारह मंथ का छुट्टी ले लिए, तो जो हमारा तीन मंथ बचा ना ये हमारा लीव क्रेडिट हो गया। बट यहाँ पे लीव क्रेडिट कैलकुलेट करते टाइम हम लोग को एक चीज़ ध्यान देना है, हर एक मंथ जो हमारा लीव क्रेडिट होगा ना, हर एक सॉरी हर एक ईयर जो हमारा लीव अलाउड होगा ना, ये मैक्सिमम थर्टी डेज का हो सकता है या वन मंथ का हो सकता है on the basis of income tax provision. मतलब जैसे यहाँ पंद्रह साल के लिए हम लोग कितना लिए, पंद्रह मंथ लिए, अगर कहीं पे कोई एम्प्लॉयर हर एक साल दो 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 मंथ का लीव अलाउ कर रहा है, तो यहाँ पे हम लोग तीस मंथ नहीं लेंगे, यहाँ पर हम लोग पंद्रह मंथ ही लेंगे। क्यों? क्योंकि Income Tax एक्ट में ये प्रोविजन है कि हम हर एक साल तुमको एक ही मंथ का लीव अलाउ करेंगे इस यहाँ पे कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है। वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया, अगर उससे कम रहा तो कम ही लेंगे, अगर वह हाफ मंथ है तो यहाँ पे सेवन पॉइंट फाइव मंथ हो जाता। यहाँ पे लिखा हुआ वही चीज़ है, हम लोग इसको पढ़ते हैं। Leave equivalent to cash equivalent to of leave based on the last ten month average salary, ठीक है, वही चीज लिखा हुआ है। To the credit of the employee at the time of retirement और that earned leave entitlement can't exceed thirty days for every year of actual service render for the employer from whose service he has retired. यहाँ पे क्या बोल रहा है, सबसे पहले लास्ट वाला लाइन बोलते हैं अर्न्ड लीव एंटाइटलमेंट। जो हमारा अर्न्ड लीव एंटाइटलमेंट कहने का मतलब वही जो कैश लीव हमारा एंटाइटलमेंट है, ये तीस दिन से ज़्यादा एवरी ईयर के लिए अलाउ नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे कितना अलाउ होगा, जो हमारा कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस है। अगर सोलह साल छः महीना जॉब किए तो सोलह साल है, ठीक है, जो कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस है उसी के लिए लीव अलाउ होगा, ठीक है। तो हमारा वो हमारा हो गया ये लीव अलाउड, ठीक है, लीव अलाउड निकल जाएगा, लीव अलाउड निकल गया। इसमें से लेस क्या कर देंगे, जो हम लोग लीव अवेल कर लिए, लीव अवेल कर लिए, ठीक है। लीव अलाउड जो भी है, मान लेते हैं अगर एक एक साल एक एक मंथ का है, दो दो मंथ का है, तो भी हम लोग को एक एक मंथ ही लेना है। अगर पंद्रह दिन का है तब अच्छा है, कोई बात नहीं, ठीक है। अगर दो दो मंथ का है तो एक मंथ ही लेना है। क्यों एक मंथ? क्योंकि यहाँ पे प्रोविजन है कि तीस दिन से हम ज़्यादा तुमको एक साल का अलाउ नहीं करेंगे लीव, इस प्रोविजन में, इस प्रोविजन के अंदर लीव ये एग्जाम्पशन कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है। तो अगर सोलह साल जॉब किया तो सोलह मंथ, ठीक है, जो अवेल हो गया, अगर चार मंथ, पाँच मंथ, आठ मंथ जो अवेल हुआ, दस मंथ अवेल हो गया तो दस मंथ लेस करके यहाँ पे छः मंथ हमारा लीव क्रेडिट हो जाएगा। ये जो बैलेंस बचाना, leave allowed minus leave availed, वही हमारा लीव क्रेडिट होता है। इसको किससे मल्टीप्लाई कर देना है, एवरेज सैलरी से, फिर हमारा जो अमाउंट आएगा ना वो यहाँ इसका निकल जाएगा। तो यहाँ पे चार अमाउंट हम लोग चारों को कंपेयर करेंगे, जो सबसे कम होगा वही हमारा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। किस कि क्या लीव इनकैशमेंट, ठीक है। लीव इनकैशमेंट जो हम लोग ऑन जॉब लिए वो हमारा फुली टैक्सेबल होता है। आज के वीडियो में हम लोग इसको यहीं पे स्टॉप कर रहे हैं। ये जो सैलरी हेड है ऑब्वियसली एक दिन के वीडियो में कंप्लीट होने वाला नहीं है, क्योंकि ये रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम नहीं बना बता रहे हैं, ये हम कोशिश कर रहे हैं पूरा कवर करवाने का थोड़ा डिटेल में, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो इसका बहुत जल्द आ जाएगा, ठीक है। और ये चार पांच वीडियो में आई थिंक पूरा ये कंप्लीट हो जाएगा सैलरी हेड। जितना कम वीडियो में हो सके हम कोशिश करेंगे इसको कंप्लीट करने का। Thank you, thanks for watching this video. और हो सके तो जो भी ग्रेजुएशन का स्टूडेंट हो या एम कॉम का, please share this video to those student. Thanks again, thanks for watching this video.